यहलो गाइज वेलकम तू सेल्फ में टुटोरियल चैनल पर एक बार स्रीज से आपका स्वाकत है जैसे कि आपने देखा था कि हमारे चैनल पे बीएड लेसन प्लान के रिगाडिंग एक स्रीज श्टार्ट किया था हमने lesson plan for biological science जो science के student होंगे biology related या biology related तो इस lesson plan को follow कर सकते हैं या कर दे क्योंकि इसमें आपको lesson plan के जो book तियार किया जाते हैं जो report तियार किया जाते हैं उसमें सारा detail आपको इसमें एके करके मिलेगा उसका series अलड़ी हमने start कर दिया है इसका second video आज हम upload करने जा रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं फर्स्ट वीडियो में इससे पहले वाले वीडियो में हमने skill of introduction ने start किया था उसका first part था photosynthesis का आज हम लाए हैं micro organism का skilling of introducing तो सबसे पहले आप जब भी अपना जो report तियार करेंगे जो book तियार करेंगे उसके उपर आप जो report लिखना है जो भी किस class में आपने जाकर एक्टिविटी करा है उसका date and time five to seven minutes का ये session होता है वो report लिखेंगे उसके बाद आते हैं content में आपको क्या लिखना होगा कैसे लिखना होगा चली start करते है सबसे पहला हमारा है skill of introducing जिसके first topic है हमारा criteria of the skilling यानि जो भी criteria के जो भी 5-6 points होते हैं आपको एक के करके इसमें आपको लिखना पड़ेगा देर उसके बाद है आपका component यानि इस introducing का जो second part है component उसमें कौन-कौन से topic होगे तो उस component को आप इसमें लिखेंगे component कहीं part है हमारा opening statement opening statement यानि आप जब activity करने गए थे तो आप उस class में कैसे opening किया उसको आप यहां से note कर सकते हैं उसके presentation यानि आपने जो भी उस activity को कर रहा है उसको आप यहां पे tabular format में उस activity को आप लिखेंगे क्योंकि आपको यह report submit करना है और आपका report जितना अच्छा होगा आपको उस college के लवारा आपको उतना impression जाएगा और आपको उतने अच्छे numbers आपको मिलेंगे इसलिए आप अगर टेबलर format में लिखाते हैं तो आपके जो mentor होंगे आपके जो senior teacher होंगे वो अच्छे से आपके activity को समझ पाएंगे दिन आपको उसके according आपको number दे सकते हैं इसलिए आपको टेबलर format में लिखना पड़ेगा टेबलर format में आपको PT activity, student activity and components के बारे में आपको दिखाना है तो उसका जो remain अगला पार्ट है आपका टेबलर format का आप यहां से note कर सकते है अगर आपको वीडियो में कोई भी problem आता है और कि इससे later कोई भी आपको दिक्कत होता है कि यहां टेबलर format में दिक्कत हो रहा है आप समझ नहीं पा रहा है तो आप comment section में बताएंगे क्योंकि यह series आपको पूरा पूरे जितना भी report बनाना होता है पूरे book के recording आपको सिखाया जाएगा इसलिए कोई भी problem हो आप comment section में बताएंगे आपको एके करके आपको उसके problem को solve किया जाएगा क्योंकि यह report ही आपके आने वाले future में आप इसी के recording आप अपने class में जाएंगे तो आप उस activity को पूरा करेंगे real life में ताकि आपने बेड इसलिए कर रहे हैं ठीक है उसको पर closing statement opening statement आपने देख लिया closing statement आप जब class को rewind करेंगे खतम करेंगे complete करेंगे तो आपको closing statement क्या देना है ठीक उसका फिर एक tabular format आपको बनाना है देन आप जितने भी आपने उसको आपने use किया है उस component के regarding rating देना है यानि कितने बार आपने उसको use किया है उसके recording आपने एक बार दो बार थीन बार या चार बार उसमें एक recording आप उसको mark करना है एक एक activity को तो आप उसके recording ये activity mark करेंगे and then after ये आपका जो micro lesson plan का topic था आपका ये आपका complete हो जाएगा दिन आपको इसको complete करेंगे ठीक है आपको वीडियो कैसा लगा comment से सम जरू बताइए अगर आप B.A.D. के student है ताप इस series को जरूर फॉलो करें आपके लिए बेनिफिसरी होगा क्योंकि आपको आज के डिट में कोई भी आपको अच्छे से guide नहीं कर पाएगा आपको ये book के थुरू आपको guide किया जा रहा है आप अपना book report त्यार करें जैसे भी हैं comment section में comment करें आपको help किया जाएगा अगर आपको physical copy की requirement होगी PDF की requirement होगी वो भी आपको provide किया जाएगा ताकि आप अपने future बना रहे हैं आप अच्छे से कर पाएगा आप चैनल को subscribe कर ले अगर आप इस चैनल पे नए है तो अपने दोस्तों को recommend करें जो बीएट में पढ़ते हैं biological science से हैं या social science से हैं क्योंकि biological science के बाद हम social science का भी एक video series स्टार्ट करेंगे ताकि जो social science के student है वो भी अपना lesson plan का जो book है report है त्यार कर पाएगा लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के सब share करें ताकि हमारा manual बढ़ता रहे और ऐसे वीडियो हम अब इस चैनल पर upload करते रहें थैंक यू जय हिंद जय भारा